बॉलिवुड ने लंबे समय से साधारन पारिवारिक कहानियों और रिष्टों को हाशिये पर डाल रखा था रक्षा बंधन के साथ निर्देशक आनंद ए राए एक बार फिर उन्हें सामने ले आए हैं अक्षय और अन्य सभी कलाकारों ने इसमें पूरी उर्जा से काम किया है बॉलिवुड फिल्मों में साधारन जीवन जीने वाले परिवार लापता हो चुके हैं रिष्टे और उनसे जुड़ी भावनाएं हिंदी फिल्मों में लंबे समय से हाशिये पर है कहानी में यदी परिवार की जरूरत भी होती है तो गिंती के किरदारों को दिखा कर जल्दी से छुट्टी पा ली जाती है लेकिन निर्देशक आनंद एल राय की फिल्म रक्षा बंधन न केवल परिवार को नए सिरे से अपने सिनेमा में लाती है बलकि भाईभन, माबाप, घर की चारदीवारी, मिडिल क्लास, समाज और उसमें अब तक मौजूद कुरीतियों को दूर करने की बात करती है कम्प्यूटर ग्राफिक्स, VFX से सजी फिल्मों के इस दौर में आपके सामने एकाएक सरलसामाजिक फिल्म आती है जिसमें भाईभन का रिष्टा और कुरीतियों में पिस्ते आदमी की जरूरी चिंताओं पर फोकस नजर आता है रक्षा बंधन इस लिहाज से अपने समय की एक अलग फिल्म है फिल्म एक भाई और उसकी चार बहनों की कहानी है लेकिन इसके बीच में लव स्टोरी का रोचक एंगल भी है दिल्ली के चांदनी चौक में गोलगपे और चाट की दुकान चला रहे लाला केदारनात अक्षय कुमार ने अपनी मरती हुई मा को वचन दिया था कि वहाँ पहले अपनी चार बहनों को दुलहन बना कर घर से विदा करेगा उसके बाद ही अपनी शादी करेगा अब ट्विस्ट यहाँ की केदार के मोहले में ही रहने वाली सपना भूमी पेडने कर बचपन से उसकी दुलहन बनने का सपना देख रही है केदार को भी उससे प्यार है और उससे ही शादी करना चाता है इधर दहेज के अभाव में केदार की बहनों की शादी नहीं हो पा रही है और उधर सपना के पिता कुछ ही महीनों में रिटायर होने से पहले हर हाल में बेटी की शादी कर देना चाते है उन्होंने केदार की हालत समझ कर बेटी के लिए लड़के देखना शुरू कर दिये हैं क्या केदार समय से अपनी बहनों की शादी कर पाएगा? क्या वह चारों की शादी के लिए जरूरी दहे जुड़ा पाएगा? फिल्म इनी सवालों के जवाब लेकर दर्शकों के सामने आती है रक्षा बंधन मूलता दो हिस्सों में है पहला हिस्सा उन भावनाओं का है जो भाईभन के स्नेय और एक दूसरे के लिए त्याग की बाते करती है यहाँ भाई अपनी बहनों की शादी करने के लिए तमाम उठाप तक करता है लोगों के हाथ जोडने और रिष्टे जमाने वाली मैरिस ब्यूरो की आंटी तक के पैर पड़ता है हाला कि इस हिस्से में कॉमेडी का रंग भी जमा है अक्षय फॉर में नजर आते हैं उनकी एनरजी कॉमेडी को उचाई पर ले जाती है यहाँ ऐसी कॉमेडी है जिसे आप परिवार के साथ देख सकते हैं जबकि फिल्म का दूसरा हिस्सा समाज में फैली दहे जैसी बुराई पर केंद्रित हो जाता है यहाँ दिखता है कि दहे जुटाने के लिए भाई किस तरह खुद को दाव पर लगाता है रक्षा बंधन की जान इसके कलाकार है अक्षय ने अपनी भूमिका में जान फू की है लेकिन भूमी पैडनेकर के साथ बेटी की शादी के लिए चिंतित रहने वाले पिता के रूप में नीरज सूद और मैचमेकर बनी सीमा पावा भी छोटे मगर रोचक रोल में है बड़ी बहन गायतरी की भूमिका में साधिया खतीब अपनी मौजूदगी दर्ज कराती है फिल्म की स्क्रिप्ट खास तौर पर उत्तर भारत के छोटे शहरों के दर्शकों को ध्यान में रखकर लिखी गई है जहां रिष्टों के भावुक पक्ष पर आज भी जोर दिया जाता है रक्षा बंधन का दूसरा हिस्सा जरूर कई लोगों को कम मनोरंजत लग सकता है क्योंकि यहां दहेच के विरुध कड़ा संदेश है साथ ही लड़कियों की शिक्षा पर बात की गई है हालांकि दूसरे हिस्से में राइटर जोडी हिमांशु शर्मा और कनिका धिलों ने तेजी से कई सारी चीजे समेटी है आनंद एल राय का निर्देशन सधा हुआ है और उन्होंने अपने तनु वेड्स मनु वाले दर्शकों को ध्यान में रखते हुए यहां पूरा ड्रामा रचा है रक्षा बंधन के मौके पर यहां मौजू फिल्म है इस मूवी को हम देते हैं तीन स्टार्स आउट ओफ पाथ स्टार्स दोस्तों अगर आपको आने वाली मूवी के बारे में और अपडेट चाई तो प्लीज हमारी चैनल को सब्सक्राइब करें